अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Urdu novel point. Episode start करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। रीडर्स, इस एपिसोड में आपको काजिम खान का नया रोमांटिक अंदाज़ देखने को मिलेगा, जो अमीरा को भी शौक कर देगा। और इस एपिसोड में अमीरा काजिम की engagement होगी। और मैंने सोचा है अब से मैं आपको टारगेट दिया करूँगी, क्योंकि आप वैसे लाइक नहीं करते। और प्लीज़ अगर नावल अच्छा लग रहा है तो अच्छे अच्छे कमेंट करके राइटर की हौसला अफजाई किया करें। नेक्स्ट एपिसोड का टारगेट हंड्रेड लाइक्स और ट्वेंटी कमेंट, बहुत कम टारगेट है, इतना तो आप लोग पूरा कर सकते हैं। चलें अब नावल रीड आउट करते हैं episode number four. Novel name Dewani Yaar Di, तहरीर Zunaira Khan, case number four. पूरे एक दिन बाद परवीन बेगम को सिकंदर साहब डिस्चार्ज करवा के घर ले आए थे। इस वक्त वो अपने कमरे में लेटी आराम कर रही थी कि काजिम खान दरवाज़ा नॉक करता अंदर आया और आहिस्ता से चलता इनके पास बेड पर बैठकर झुकते इनकी पेशानी पर प्यार किया। परवीन बेगम जो इसके अंदर आने पर ही जाग गई थी, अपनी पेशानी पर इसका लम्स महसूस करती इन्होंने अपनी आंखें खोली और रफ हुलिये में अपने सामने बैठे जाने अजीज़ पोते को देखा, जो कल वाले ही कपड़ों में मौजूद इन्हें थका थका सा लग रहा था। परवीन बेगम को एक पल के लिए अपने झूठ बोलने पर शर्मिंदगी हुई, लेकिन दूसरे ही पल अपने पोते की खुशियों का सोचते इनकी शर्मिंदगी ज़ाइल हुई। आप मुझसे नाराज़ हैं? इनके बूढ़े हाथों को अपने मजबूत हाथों में थामते हाथों की जानिब देखते इसने पूछा, तुम्हें मेरी नाराज़गी से क्या फ़र्क पड़ता है? परवीन बेगम ने इसके झुके चेहरे की जानिब देखते कहा, किसने कहा मुझे फ़र्क नहीं पड़ता? बात आपकी हो तो मुझे फ़र्क पड़ता है। आपकी सांसें चल रही हैं तो मेरी सांसें चल रही हैं। बाहुदा अगर आपको कल कुछ हो जाता तो मैं भी ज़िंदा न रहता। काजिम रोता इनका हाथ चूम गया, जबकि ज़िंदगी में दूसरी बार वो अपने पोते को रोता देख खुद भी रोने लगी। तो फिर हमारी बात मान क्यों नहीं लेते? इतनी मोहब्बत करने के बाद ये इनकार कैसा? आप जैसा बोलेंगी मैं बिल्कुल वैसा ही करूँगा। आप चाहती हैं ना कि मैं उस लड़की से शादी कर लूँ तो मैं तैयार हूँ, लेकिन आप भी मुझसे वादा करें मुझे कभी छोड़कर नहीं जाएंगी। इनके हाथों पर दबाव बढ़ाता वो बोला तो परवीन बेगम मुस्कुरा दी। भला ये इनके इख्तियार में कहाँ था? अगर इनके बस में होता तो वो कभी अपने पोते से दूर ना होती, लेकिन ये ज़िंदगी और मौत तो ऊपर वाले के इख्तियार में थी। लेकिन काजिम की हालत को देखती वो वादा कर गई, हाँ मैं वादा करती हूँ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी।
अमीरा बहुत अच्छी लड़की है, मुझे पूरा यकीन है वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगी। ज़रूरी नहीं बेटा, हमेशा अपने ही दिल की सुनी जाए या अपनी खुशी के बारे में सोचा जाए। कभी कभी दूसरों की खुशियों की खातिर समझौता कर लेना चाहिए। और रही इस रिश्ते को निभाने की बात, तो निकाह के बोलों में बहुत ताकत होती है, जिसके बाद दो अजनबी भी एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं। और यहाँ तो मेरा और यहाँ तो अमीरा बेटी तुमसे मोहब्बत करती है। मुझे पूरा यकीन है एक ना एक दिन तुम तुम्हें अमीरा की मोहब्बत का एहसास ज़रूर होगा और तब तुम्हें हमारा लिया गया फ़ैसला ठीक लगेगा। काजिम के चेहरे पर हाथ फेरती वो नरम लहजे में गोया हुई। काजिम ने अपने चेहरे पर रेंगता इनका हाथ पकड़ते अपने लबों से लगाया और नरमी से मुस्कुराया। मुस्कुरा वो अपनी किस्मत पर रहा था। सब तुम्हारी माँ जैसी नहीं होती, जिस तरह हाथ की पांच उंगलियां बराबर नहीं होती, इसी तरह हर इंसान एक जैसा नहीं होता। उस औरत के जिक्र पर काजिम ने लब सख्ती से भींचते अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश की। लेकिन हम दावे से कह सकते हैं ये रिश्ता तुम्हारी ज़िंदगी संवार देगा। तुम्हारा मोहब्बत और रिश्तों से जो यकीन उठ चुका है वो वापस लाएगा। बस एक बार सच्चे दिल से अमीरा को एक मौका तो देकर देखना। मेरी ब्यूटी क्वीन, आप फ़िक्र ना करें, आप मैं आप मेरी फ़िक्र आपकी पोती को जो करनी है। काजिम तंजिया कहता मुस्कुराया तो परवीन बेगम भी इसकी हंसी देख मुस्कुरा गई। बाहर जाओ और जल्दी से अपने दादा को अंदर भेजो, उन्हें भी तो बताऊं ये खुशी की बात कि इनका पोता शादी के लिए मान गया है। कितना खुश होंगे वो भी। परवीन बेगम सीधी होकर बैठी, जबकि काजिम उनका मुरझाया चेहरा एकदम खिलता देख मुस्कुरा गया और झुकता इनकी पेशानी को शिद्दत से चूमा। इनको कल हॉस्पिटल देखकर वो कितना डर गया था। ऐसा लगा जैसे इसकी दुनिया ख़त्म होने वाली है। इनकी खातिर तो खुद को कुर्बान कर सकता था और शादी क्या चीज़ थी। ये मामला तो हल हो गया था, अब बस अपनी दीवानी को मज़ा चखाना था, जो इसकी मोहब्बत का ज़बाने भर में दम भरती भी रही थी। अमीरा के बारे में सोचते काजिम खान के लबों पर मुस्कुराहट, जबकि आंखों में हद दर्जा सुर्खी फैली थी। अमीरा फ्रेश होकर आईने के सामने खड़ी होकर अपने बाल ड्रायर कर रही थी कि अचानक इसके कमरे का दरवाज़ा खुला। अमीरा ने ड्रायर हाथ में ही पकड़े दरवाजे की जानिब देखा, लेकिन दरवाजे के पास काजिम खान को खड़े देख इसकी आंखें हैरत से खुली थी। ये दूसरी बार हुआ था कि काजिम खान खुद इसके कमरे में आया था, वरना वो मगरूर शहज़ादा कहाँ इसे देखना भी गवारा नहीं करता था।
आप यहाँ? अमीरा ड्राई ड्रेसिंग टेबल पर रखती, लबों पर दिल फरेब मुस्कुराहट सजाए पूरी तरह इसकी जानिब घूमी, जबकि इसे दुपट्टे से बेनियाज देख काजिम खान के माथे पर बेशुमार बल पड़े थे। वाइट पैंट के ऊपर रेड कुर्ता पहने निखरी निखरी सी वो बहुत प्यारी लग रही थी और इसकी खूबसूरती में चार चांद इसके बाल लगा रही थी, जो नम गीले इसकी कमर पर बिखरे हुए थे। क्यों मुझे यहाँ देखकर तुम्हें खुशी नहीं हुई? काजिम अपने गुस्से पर कंट्रोल करता, कदम बा कदम चलता इसके नज़दीक हुआ। नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो आप कभी मेरे कमरे में आए नहीं ना, और इस बार तो आपका दूसरी बार आना हुआ तो इसलिए पूछा। बला का एतमाद था मुकाबिल के जवाब में, जबकि सामने वाले को इसका ये एतमाद एक आंख नहीं बाया था। इसके गुस्से से दुनिया डरती थी तो ये पाँच फुट की लड़की कैसे इसके सामने दीदा दलेरी से बात करती थी। यही बात काजिम खान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। मेरे ख्याल से अब तुम्हें इस चीज़ की आदत डाल लेनी चाहिए। काजिम चलता बिल्कुल इसके करीब रुका और झुककर इसके कान के पास सरगोशी की कि अमीरा इसकी सांसों की तपिश अपनी जिल्द पर महसूस करती दो कदम पीछे को हुई। काजिम खान का ये नया अंदाज़ जानलेवा था और ऊपर इसकी मानी हेज बातें, वल्लाह इसका दिल तेज़ी से धड़का था। क्यों नहीं समझ आई मेरी बात की? अमीरा को उलझन ज़दा नज़रों से खुद को देखता पाकर काजिम दो कदम मज़ीद इसके करीब हुआ और अमीरा दो कदम पीछे हुई। आप कहना क्या चाहते हैं? खुलकर कहें, मुझे आपकी पहेलियाँ समझ में नहीं आ रही। काजिम की नज़रों को अपने सीने की नाजुकी में उलझे देख इसे ज़िंदगी में पहली बार दुपट्टे की गैर मौजूदगी का एहसास हुआ। तुम्हारा होने वाला शोहर हूँ तो अब तुम्हारे कमरे में तो आना जाना लगा रहेगा। क्यों, सही कहा ना मैंने? काजिम ने दो कदम का फासला भी मिटाया, जबकि इसकी शोहर वाली बात पर अमीरा के दिल में हलचल सी मची। तो क्या सामने खड़ा मगरूर इंसान इससे शादी करने को मान गया था? दोनों की नज़रें आपस में मिली, सांसें एक दूसरे की सांसों से टकराई। इसकी धड़कनें बेतरतीब होने लगी। इसे ये भी एहसास न हुआ कि वो दोनों एक दूसरे के कितने पास खड़े हैं। ये सुनकर खुशी हुई ना, और यकीनन दिल की धड़कनें भी बढ़ गई होंगी। काजिम ने कहते साथ अमीरा के दिल के मुकाम पर अपने हाथ की हथेली रखी और इसके तेज़ रफ्तार में धड़कते दिल को महसूस करने लगा।
जबकि इसकी इस हरकत पर अमीरा को जैसे करंट सा लगा। वो फ़ौरन इसका हाथ झटकती इससे दूर हुई। इसे काजिम से इस हरकत की कहाँ उम्मीद थी, जबकि अमीरा की उड़ी रंगत को देख पहली बार काजिम खान के दिल को अनदेखा सा सुकून मिला था। ये आप क्या कर रहे थे? कुछ देर बाद खुद को संभालती वो काजिम की आंखों में आंखें डाले बोली और इसकी यही बात काजिम खान को गुस्सा दिलाती थी। सब इसके सामने नज़रें झुका कर बात करते थे और अकेली ये लड़की थी जो नज़रों से नज़रें मिलाकर बात करना जानती थी। क्या कर रहा था मैं? अपने नाम से तुम्हारी पागल होती धड़कनों को ही तो महसूस कर रहा था। इसमें बुरा क्या किया है? तुम्हारा होने वाला शोहर हूँ, इतना तो अब इस दौरान चलता है ना। वो लबों पर दिल जला देने वाली मुस्कुराहट सजाता, तंज के तीर चलाता बोला, होने वाले शोहर हैं, अभी हुए नहीं, इसलिए मुझसे दूर रहकर बात करें। अमीरा जो इसके मान जाने पर खुश हुई थी, काजिम के इसके अंदाज से भी डर गई थी। अच्छा तो ये छूने वाला परमिट शादी के बाद मिलता है, पर मैंने मैंने तो बहुत सारे लोगों को शादी से पहले ही एक दूसरे को बहुत कुछ करते देखा है। अमीरा को डरता अमीरा को डराता वो मज़ीद इसकी जानिब बढ़ने लगा, जबकि अमीरा इसकी मानी हेज बातें सुनकर अंदर से घबरा गई। इसकी बड़ी बड़ी ग्रीन आंखें हैरत से फैलकर मज़ीद बड़ी हो गई। तेज़ धड़कता तेज़ धड़कता हुआ दिल चंद पल के लिए थम सा गया। अमीरा को लगा इसका दिल अभी बंद हो जाएगा। एक साथ इतने झटके वो नन्ही जान कहाँ बर्दाश्त कर पा रही थी। एकदम से शादी के लिए मान जाना और यहाँ इसके साथ ऐसे बात करना जैसे वो इसकी मनपसंद लड़की हो। आप ये कैसी बातें कर रही हैं? वो काफ़ी देर बाद जाकर कुछ बोलने के काबिल हुई थी, लेकिन इसके बावजूद भी अल्फाज इसके लबों से अटक अटक कर अदा हुए थे। कैसी बातें? ऐसी बातें ही नहीं करते एक लड़का लड़की जब इनकी engagement हो जाती है। काजिम ने इसके चेहरे पर झूलती बाल की लिट को हल्का सा फूंक मारते कहा तो अमीरा ने अपनी आंखें ज़ोर से बंद कर ली। आज पक्का ये इंसान इसकी जान लेने आया था। हाँ, शौक पे शौक देकर वो इसकी जान ही तो लेना चाहता था।
इससे पहले काजिम मज़ीद कुछ कहता, फौजिया दरवाज़ा नॉक करके अंदर दाखिल हुई। काजिम बेटा, काजिम को अमीरा पर झुके देख फौजिया की ज़बान को ब्रेक लगी थी, जबकि काजिम गर्दन मोड़कर फौजिया को देखता वैसे ही खड़ा रहा, जबकि अमीरा माँ की आवाज़ सुनती जल्दी सी अपनी आंखें खोलती काजिम की साइड से निकलती, लबों पर दिल फरेब मुस्कुराहट सजाती फौजिया की जानिब बढ़ी। जी मामा। अरे बेटा, तुम अमीरा को लेने आए थे और खुद ही आना भूल गए। बाहर सब तुम दोनों का इंतज़ार कर रहे हैं। फौजिया मोहब्बत से बोलती अमीरा को अपने गले से लगाती इसका माथा चूम गई, जबकि काजिम सीधा खड़ा होता अपना कोट ठीक करता हल्का सा मुस्कुराया। मैंने सोचा क्यों ना पहले मैं अपनी होने वाली बेगम को मुबारकबाद दे दूँ, बाद में मौका मिले या ना मिले। चलता वो बिल्कुल अमीरा के साथ खड़ा हुआ, जिस पर अमीरा ने अपनी सब्ज कांच जैसी आंखें आंखें उठाकर इसकी जानिब देखा। क्यों, ठीक किया ना मैंने चाची? काजिम इस कदर बेबाक अंदाज पर फौजिया भी बौखला गई। चलो बेटा नीचे चलते हैं, सब तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। फौजिया काजिम की बातों का जवाब दिए बिना ही अमीरा को लेती बाहर चली गई, जबकि पीछे से काजिम खान तंजिया मुस्कुराया। अभी तो आगाज़ है मिस अमीरा, तुम्हें इतना बेबस कर दूंगा कि मुझसे शादी करने पर पछताई ना तो मेरा नाम भी काजिम खान नहीं। मैं साबित कर दूंगा कि तुम भी मेरी माँ की तरह ही हो। इंतहाई नागवारियत से कहता वो बालों में हाथ फेरता कमरे से बाहर निकला था। फौजिया अमीरा को लेकर बाहर सबके पास आई थी और परवीन बेगम के इशारा करने पर इसे इनके पास बिठाया था। माशाअल्लाह मेरी बच्ची बहुत प्यारी लग रही है। अमीरा का माथा चूमते इसे अपने सीने से लगाया था। सिकंदर साहब ने भी इसके सर पर शफ़क़त भरा हाथ रखा था। रोहान बेटा, आज से तुम लोगों के पास मेरे काजिम की इमानत है। परवीन बेगम ने कहते बैग से सोने के कंगन निकाले थे जो इन्होंने काजिम की बीवी के लिए बनवाए थे। अमीरा के हाथ पकड़कर इसे पहनाए थे। अमीरा इनके दरमियान शर्माई सी बैठी थी। दिल अंदर खुशी से उछल कूद कर रहा था। आखिरकार जिसे चाहा था इसे पाने जा रही थी। खुद को इन खुशकिस्मत लोगों में से तसव्वुर करके जिन्हें इनकी मोहब्बत मिल जाती है, इसने दिलो जान से अपने रब का शुक्र अदा किया था। जबकि रोहान साहब के साथ बैठा जबकि रोहान साहब के साथ बैठा काजिम खान बहुत गौर से इसके चेहरे पर फैली सुर्खी देख रहा था।
काजिम बेटा इधर आओ। परवीन बेगम ने इसे अपने पास आने का इशारा किया, जिस पर काजिम चुपचाप अपनी जगह से उठता इनकी जानिब बढ़ा था। परवीन बेगम फ़ौरन से अपनी जगह से उठी थी और अपनी जगह पर काजिम को बिठाया था, जबकि पास बैठी अमीरा का दिल एक नए एहसास से धड़का था। साथ बैठे वजूद से उठती परफ्यूम की महसूर कुन परफ्यूम महसूर कुन खुशबू इसके हवास मुअत्तल कर रहे थे। काजिम की खुशबू में गहरा सांस भरती वो हल्का सा मुस्कुराई थी। कुछ ही दिनों में वो इसका होने वाला था। ये एहसास इसके लिए खुशकुन था। ये लो बेटा, अमीरा को ये रिंग पहनाओ। परवीन ने एक बॉक्स काजिम के सामने किया। काजिम ने एक नज़र बॉक्स में मौजूद रिंग को देखा था। बारीक सी गोल्ड की रिंग में चमकता ब्लू नगीना इंतहा का खूबसूरत लग रहा था। अंगूठी को देखते ही काजिम के माथे पर बलों का जाल पड़ा था। इसने नज़रें उठाकर परवीन बेगम की जानिब देखा था, जो पहले से ही जैसे काजिम का रिएक्शन जानती थी, इसलिए इन्होंने इसे आंखों से खामोश रहने की इल्तिजा की थी। काजिम ने अपने गुस्से को दबाने के लिए आंखें सख्ती से बंद करके खोली थी। परवीन बेगम ने जल्दी से अंगूठी बॉक्स से निकालकर इसके हाथ में थमाई थी। काजिम ने अंगूठी को ज़ोर से भींचे अपना रुख थोड़ा सा अमीरा की जानिब किया था। अमीरा बेटी, हाथ आगे करो। फौजिया बेगम के कहने पर अमीरा ने जल्दी से अपना दायां हाथ आगे किया। बेटी ये वाला नहीं, दूसरा हाथ आगे करो। परवीन बेगम ने झटका। लेकिन क्यों दादो? अमीरा को समझ नहीं आई तो इसलिए पूछ बैठी। कहते हैं बाएं हाथ की तीसरी उंगली का सीधा कनेक्शन दिल से होता है, इसलिए जब आपका हमसफ़र आपको अपने नाम की अंगूठी इस उंगली में पहनाता है तो दिल को इसकी खबर हो जाती है और दिल फिर इसी के नाम से धड़कना शुरू कर देता है। क्या सच में दादो ऐसा होता है? अमीरा खुशी से गोया हुई तो परवीन बेगम ने हाँ में सर हिलाया, जबकि काजिम खान को ये सब बातें फजूल लगी। अमीरा ने जल्दी से अपना बायां हाथ काजिम के सामने किया। काजिम ने अपने सामने फैला इसका दोदिया पतला सा हाथ देखा। पतली मेहरोती उंगलियां जिनको लंबे बड़े नाखूनों पर रेड नेल पेंट लगाकर और भी खूबसूरत बनाया गया था।
काजिम बेटा पहना दो, इसे खामोश बैठा देख परवीन बेगम ने कहा तो काजिम ने अमीरा का हाथ पकड़कर ज़ोर से दबाया। अमीरा ने काजिम की इस बेरहमी पर नज़रें उठाकर इसकी जानिब देखा, जो पहले से ही इसकी जानिब देख रहा था। काजिम इसकी आंखों में और चेहरे पर दर्द के तासुरात देख साइड स्माइल करता इसकी उंगली में बड़ी बेदर्दी से रिंग पहना गया। सब ने खुशी से तालियां बजाई थी, जबकि अमीरा अपने हाथ में होता दर्द बर्दाश्त करती सबको देखते मुस्कुरा गई और अपना हाथ काजिम के हाथ से छुड़वाया था। अपने सुर्ख हुए हाथ को देखती इसने शिकवा कुन निगाहों से काजिम की जानिब देखा था, जिस पर काजिम ने आगे से दाईं आंख दाईं आंख की आईब्रो उचकाई थी, जैसे कहना चाह रहा हो ये तो अभी आगाज़ है। ये लो बेटी, तुम भी काजिम बेटे को अंगूठी पहना दो। रोहान ने जल्दी से एक डब्बी अमीरा की जानिब की, जो वो तभी ले आया था जब सिकंदर साहब ने काजिम की रजामंदी का इन्हें बताया था। पास बैठे सिकंदर साहब ने रिंग का बॉक्स अमीरा के आगे किया तो अमीरा ने एक नज़र इस रिंग की जानिब देखा, जो गोल्ड का सिल्वर कलर का नफीस सा छल्ला था। अमीरा ने बॉक्स से रिंग उठाकर काजिम की जानिब देखा और कुछ सोचकर मुस्कुराई। काजिम ने बहुत गौर से इसकी मुस्कुराहट को घूरा। काजिम, हाथ आगे करो। परवीन बेगम के कहने पर काजिम ने अपना बायां हाथ इसके सामने किया था। अमीरा ने इसका हाथ थामा था और अपने बड़े लंबे नेल इसके हाथ की पुश्त पर ज़ोर से खुबोए थे और साथ मुस्कुराकर इसे रिंग पहनाई थी। एक बार फिर सब घर वालों ने ज़ोर से तालियां बजाई थी, जबकि काजिम इसकी बच्चों वाली हरकत पर मुस्कुरा भी ना सका, बस संजीदा नज़रों से अमीरा को घूरे गया। अमीरा ने रिंग पहनाकर अपना हाथ पीछे किया था और काजिम के हाथ को देखा, जहां जगह जगह इसके नाखूनों के निशान थे। अमीरा ने ऐसा करके ये साबित किया था कि वो हरगिज़ चुप रहने वाली लड़की नहीं है, जो वो इसे टॉर्चर करेगा और वो यूं खामोशी से इसका टॉर्चर सहेगी। ये लो भाई, मंगनी की रस्म तो हो गई, अब बैठकर बाकी के मामलात भी तय कर लेते हैं। क्यों मैं हर क्योंकि मैं हरगिज़ इंतज़ार नहीं करने वाली। परवीन बेगम सामने फौजिया के साथ बैठते हुए बोली, भाई कल जुम्मा है तो क्यों ना कल निकाह की रस्म कर ली जाए और बाद में आराम से शादी के फंक्शन कर लेंगे। सिकंदर साहब ने अपना मशवरा दिया तो रोहान ने भी हामी भरी, जिस पर परवीन बेगम और फौजिया ने भी इनकी हाँ में हाँ मिलाई।
तो मिस अमीरा खान, तैयार हो जाओ ज़िंदगी ज़िंदगी भर मेरे टॉर्चर को बर्दाश्त करने के लिए। I promise तुम्हें इतना टॉर्चर करूँगा कि तुम अपने इस फैसले पर पछताओगी। काजिम ने झुकते इसके कान के पास सरगोशी की थी, जबकि बड़े सब अपनी बातों में मगन थे। इनकी तरफ किसी का ध्यान नहीं था। आप मुझे मार कर फेंक भी देंगे ना तो फिर भी अपने लिए अपने लिए के फैसले पर नहीं पछताऊंगी। अमीरा अभी इसी के अंदाज में सरगोशी अमीरा भी इसी के अंदाज में सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली, जिस पर काजिम पीछो ताप खाता उठा था और वहाँ से निकलता चला गया, जबकि सबने जाते हुए इसकी पुश्त को घूरा था और फिर से अपनी बातों में मगन हो गई और अमीरा भी इसे इग्नोर करती इनके साथ बातें करने लगी।